नमस्कार, आदाब, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नज़र डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। करनाल पुलिसिया हिंसा, किसान की मौत के बाद खट्टर सरकार पर उठ रहे हैं सवाल। डेंगु की चपेट में बनारस, इलाज के लिए नहीं मिल रहे हैं बिस्तर। Tokyo Paralympics, भारत के लिए अवनी लेखरा ने स्वर्ण, योगेश कथुनिया ने जीता रजत पदक। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में तिरालीस हजार नए मामले, 380 मरीजों की मौत। हरियाणा के करनाल शहर में शनिवार को BJP के कार्यक्रम का विरोध करने जा रहे किसानों पर पुलिस ने बर्बर लाठीचार्ज किया था, जिसमें कई किसानों को गंभीर चोटें आई थी। रविवार सुबह किसानों ने जानकारी दी कि एक किसान सुशील काजल की भी मौत हो गई है। किसानों ने दावा किया कि सुशील शनिवार के विरोध में शामिल थे। पुलिस ने उन्हें लाठियों से मारा, जिसके बाद वे घर गए और रात में दिल का दौरा पड़ने की वजह से उनकी मौत हो गई। किसान संगठनों के मुताबिक एक युवा किसान जिनका नाम गुरजंत सिंह है, उनकी पुलिस की लाठी से नाक टूट गई और अब उनकी आंखें भी काम नहीं कर रही हैं, जबकि हरियाणा पुलिस ने अपने आधिकारिक बयान में लाठीचार्ज से किसी भी किसान की मौत को नकारा है। उन्होंने कहा कि जब आंदोलनकारी उग्र हुए तो उन्हें रोकने के लिए हल्का बल प्रयोग किया गया, जिसमें चार किसान घायल हुए और दस पुलिसकर्मी भी जख्मी हुए। हालांकि हरियाणा के एक प्रशासनिक अधिकारी और उस समय वहां के ड्यूटी मजिस्ट्रेट और करनाल के एसडीएम आयुष सिन्हा का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें वो साफ तौर पर दिख दिख रहे हैं और वहां मौजूद पुलिस को कह रहे हैं कि उठा उठा कर मारना पीछे सबको, हम उन्हें सुरक्षा घेरे को लांघने नहीं देंगे, हमारे पास पर्याप्त सुरक्षा बल है, हम दो दिनों से सोए नहीं हैं, पर आप लोग यहाँ थोड़ी नींद लेकर आए हैं, मेरे पास एक भी बंदा निकल कर नहीं आना चाहिए, अगर कोई आए तो सर फूटा हुआ होना चाहिए उसका। क्लियर है ना आपको? इस पूरी घटना के बाद से देश भर में किसानों किसानों ने BJP और हरियाणा की खट्टर सरकार के खिलाफ भारी गुस्सा है। यहाँ तक कि इस घटना को लेकर BJP के नेता और पूर्व नेता भी सवाल उठा रहे हैं। हालांकि अधिकांश टीवी और समाचार पत्रों ने सरकार के प्रति अपना व्यवहार नरम ही रखा। दिल्ली के समाचार पत्रों ने खुलेआम लाठी बजाते पुलिस और खून से लथपथ किसानों की तस्वीर के बाद भी इसे कथित लाठीचार्ज ही लिखा, परंतु सोशल मीडिया पर BJP और हरियाणा सरकार की खूब आलोचना हो रही है। उत्तर प्रदेश में डेंगू की वजह से हालात बदतर हो रहे हैं। फुलवरिया उत्तर प्रदेश के बनारस शहर से सटा हुआ है। अभी ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा जब समूचा गांव फूलों की खेती करता था। अब यहाँ भूमाफियों ने बड़ी बड़ी इमारतें तान दी हैं।
संसद में अस्सी हज़ार की आबादी वाले फुलवरिया गांव की नुमाइंदगी कोई और नहीं बल्कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करते हैं। पिछले साल फुलवरिया को शहरी इलाके में शामिल किया गया, लेकिन विकास की कोई योजना नहीं बनाई गई। नौकरशाही ने यहाँ लोगों को भगवान भरोसे छोड़ दिया है। ना कोई विकास कार्य और ना ही साफ सफाई। घर घर में डेंगू के मरीज़ हैं, लेकिन इलाज का कोई सरकारी इंतज़ाम नहीं है। बनारस के सरकारी अस्पतालों का बुरा हाल है। कबीर चौरा स्थित मंडली हॉस्पिटल के डेंगू वार्ड में बीते दिनों लहरतारा बोलिया निवासी रूबी जायसवाल के परिजनों ने जमकर हंगामा किया। परिजनों का आरोप था कि दो दिनों से उनके मरीज़ को देखने के लिए कोई डॉक्टर नहीं आ रहा है। मरीज़ के परिजनों ने डॉक्टर्स के खिलाफ नारेबाजी भी की। रूबी तिमारदार बताते हैं कि यहाँ डॉक्टर तो डॉक्टर, यहाँ सिस्टर भी कलेक्टर हैं। डेंगू वार्ड में दिन में सिर्फ दो तीन बार ही नर्सें आती हैं, रात में मरीजों को देखने वाला कोई नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाले अठहत्तर गांवों को पिछले साल नगरीय सीमा में शामिल किया गया था। साफ सफाई का कोई पुख्ता इंतजाम ना होने के कारण इन गांवों में डेंगू के मच्छरों ने पांव जमा लिए हैं। अनगिनत लोग जानलेवा बीमारी की चपेट में हैं। रोहनिया इलाके के एक निजी अस्पताल में भर्ती जानी मानी अधिवक्ता सरिता पटले की हालत चिंताजनक बनी हुई है। भारत के योगेश कथुनिया ने Tokyo Paralympics खेलों में मेंस डिस्कस थ्रो स्पर्धा में एफ छप्पन वर्ग में सिल्वर मेडल जीत लिया है। 24 वर्षीय योगेश ने सिल्वर जीतने के के अपने छठे और आखिरी प्रयास में डिस्क को चवालीस दशमलव तीन आठ मीटर की सर्वश्रेष्ठ दूरी पर भेजा और सिल्वर अपने नाम कर लिया। इस मेडल के साथ ही भारत को पैरालंपिक में पाँच मेडल आ गए हैं। ब्राज़ील के मौजूदा चैंपियन, मौजूदा विश्व चैंपियन और विश्व रिकॉर्ड धारक क्लॉडनी बतिस्ता डॉस सेंटोस ने पैंतालीस दशमलव पाँच नौ मीटर के सर्वश्रेष्ठ थ्रो के साथ गोल्ड मेडल जीता, जबकि क्यूबा के लियोनार्डो डियाज अल्डाना ब्रॉन्ज जीतने में सफल रहे। इससे पहले भारत की अवनी लेखरा ने सोमवार को यहां Tokyo Paralympics खेलों की निशानेबाजी प्रतियोगिता में महिलाओं के 10 मीटर एयर राइफल के क्लास एस एच वन में गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रचा। केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार 30 अगस्त को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के बयालीस हज़ार नौ सौ नौ नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में 380 मरीजों की मौत हुई है, जिनमें से महाराष्ट्र में 131 मरीजों की मौत हुई, केरल में 75 और उड़ीसा में उनहत्तर मरीजों की मौत हुई। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित चौंतीस हज़ार सात सौ तिरसठ मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में सात हज़ार सात सौ छियासठ मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में संक्रमित संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ सत्ताईस लाख सैंतीस हज़ार नौ सौ उनतालीस हो गई है, जिसमें से अब तक चार लाख अड़तीस हज़ार दो सौ दस लोगों की मौत हो चुकी है।
देश में कोरोना से पीड़ित सत्तानवे दशमलव पाँच एक फीसदी यानी तीन करोड़ उन्नीस लाख तेईस हज़ार चार सौ पाँच मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर एक दशमलव एक पाँच फीसदी यानी तीन लाख छिहत्तर हज़ार तीन सौ चौबीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक तिरसठ करोड़ डोज दी जा चुकी है, जिनमें से इकतीस लाख चौदह हज़ार डोज वैक्सीन की डोज पिछले चौबीस घंटों में दी गई है। न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आज बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें, साथ ही यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।